नमस्कार, आज की राम राम। कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो मुस्कुरा दीजिए। ओए होए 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 होए, आ गई मुस्कुराहट। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और एक बार फिर से आ गई हूँ। हम और हमारे संबंध और हमारे संबंधी, ओए होए छड्डो जी, जिंदगी में आपको ऐसा नहीं लगता कि हमारे परिवार एकल नहीं हो गए हैं, हमारे दिल एकल हो गए हैं। कभी कभी परिवार एकल होने से कि चलिए सास और बहू अलग रह रहे हैं, एक फ्लोर पर अलग रह रहे हैं, बेटा बहू एक फ्लोर पर, मम्मी पापा अलग रह रहे हैं, लेकिन अब तो बुआ, ताई, चाची, यकीन मानिए एकल परिवार में भी बच्चा एक एक पैदा करने से परिवारों की श्रृंखला खत्म होती जा रही है। बुआ नहीं होगी, चाची नहीं होगी, मामी नहीं होगी, दादी नहीं होगी, नाना नहीं होंगे, नानी नहीं होगी। पहले ही ज़िंदगी जो है वो सौ साल की उम्र से चालीस साल पर आ गई है। पहले लगता था कि पचास साल कोई ज़िंदगी जी ले तो बहुत बड़ी थी, मुझे तो लगता है कि आज की तारीख में कोई चालीस साल भी जी ले तो बहुत बड़ी बात है। रिश्तों के अंदर मिलते रहिए, गर्माहट और अपनेपन को जिंदा रखिए। प्लीज़ एक बात समझिए कि रिश्तेदारी बहुत ज़रूरी है। आज भी भारतीय सभ्यता संस्कृति में जब दूल्हा निकलेगा ना अपनी दुल्हन को लेने के लिए, तो उसकी आंख में काजल लगाने के लिए भाभी चाहिए, ये याद रखिएगा। आज भी अगर आप घोड़ी पर बैठने वाले हैं तो भाभियां और बहनें जब घोड़े को चने की दाल खिलाएंगी तो भाभियां चाहिए। आज भी अगर घर में शादी से पहले पितरों की पूजा होगी तो दादियां और परदादियां और नानियां चाहिए। आज भी अगर आपका स्वागत कोई आपके घर में करेगा तो नंद की जरूरत है। जब भाभी और भैया घर आएंगे तो जरूरत है रिश्तों की। और वो जीजा ही क्या जिसकी साली ना हो। तो रिश्तों की इतनी अहमियत है, ये शास्त्र कैसे कहते हैं आपको बताती हूँ। अगर आपका सोम यानी कि चंद्रमा कुंडली में कमजोर है, अंतर्दिशा में है, महादिशा में है या किसी गलत ग्रह के साथ बैठा है, तो तुरंत अपनी माँ के साथ अपने संबंध अच्छे करें। भले ही आप सोमवार का व्रत रखें या ना रखें, अगर आपकी माँ खुश तो आपका चंद्रमा खुश। सूर्य, अगर आपके पिता के साथ आपके संबंध अच्छे हैं तो आपको सरकारी नौकरी दिलाने से, प्रॉपर्टी की डील कराने से, आत्मबल और आत्मविश्वास को बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता। अगर बहुत बड़े बड़े उपाय नहीं कर सकते, सुबह उठकर आदित्य हृदय स्रोत का पाठ नहीं कर सकते, तो केवल अपने पिता के साथ बैठें, उनके सानिध्य में बैठें, उनके पैर छुएं, इसलिए संबंधी जरूरी हैं। मंगल, प्रॉपर्टी की कोई डील नहीं हो रही, अपना कोई घर नहीं बन रहा, कोर्ट कचहरी और पुलिस के चक्रों में पड़े हुए हो, तो याद रखना बड़ा हो या छोटा भाई, अगर उसके साथ संबंध अच्छे हैं तो मंगल अपने आप अच्छा हो जाएगा। उसे गुड़ खिलाएं, उसके सानिध्य में जाएं, उसका आशीर्वाद ले अगर बड़ा है, छोटा है तो उसे गले लगाएं। आपका मंगल आपको hundred out of hundred result देगा और नकारात्मकता को दूर कर देगा। बुध, अगर आपकी बुआ के साथ आपके संबंध अच्छे हैं तो ओए होए बुध आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा। अगर आपकी बहन के साथ, आपकी बहन आपसे बहुत खुश है, उसकी आंख में आपके लिए आंसू है, तो आप इंटेलिजेंट होंगे, बुद्धि में बहुत ही बढ़िया होंगे, आपकी नॉलेज बहुत अच्छी होगी, आप बहुत अच्छे वक्ता होंगे। क्या बोलेंगे आप, ओए होए क्या बोलेंगे, आपकी वाणी के ऊपर आपकी ऐसी ओछ होगी कि ऐसा बोलेंगे आपकी दुनिया में झंडे गड़ जाएंगे आप। लेकिन अगर बहन से संबंध अच्छे होंगे तो आप बुध के लिए जाकर जितना मर्जी हरा चारा गाय को खिला दीजिए, लेकिन घर बैठी बहन के साथ तो आप बदतमीजी कर रहे हैं। संबंधों का ग्रहों के साथ है बड़ा जबरदस्त नाता। अगर आपको ये समझ में आ जाए तो जिंदगी खूबसूरत हो जाए। ये जनरेशन कहती है गुरु की क्या जरूरत है। गुरु ग्रह जो एक लड़की की शादी कराता है, विदेश यात्रा करवाता है, बेटा होगा या बेटी ये चीज़ दिलवाता है। गुरु जो आपको सरकारी नौकरी दिलवाता है, टीचर बनाता है। अगर आपके कोई अपने गुरु नहीं हैं तो कम से कम जो घर में ताया ताई और दादा दादी पापा मम्मी, ये जो हमारे गुरु हैं जिन्होंने हम जिनसे हमने ज़िंदगी में हमेशा कुछ सीखा है, अगर इनसे आपके संबंध अच्छे हैं और आपका गुरु वक्री भी है, आपका गुरु केतु के साथ भी बैठा हुआ है, आपकी कुंडली में गुरु के साथ राहु बैठ के गुरु चंडाल दोष भी है, तो भी ओए होए, अगर आपके अपने घर वाले खुश हैं तो आपको रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे। शुक्र, आपकी पत्नी आपसे अगर खुश है तो आपकी जेब में मोटे मोटे पैसे होंगे, 2000 का नोट, 500 का नोट। लेकिन आपकी पत्नी आपसे दुखी है, हर वक्त आपसे लड़ती रहती है, आपके बारे में नकारात्मक बोलती है क्योंकि आप उसे क्वालिटी टाइम नहीं देते, या आपका एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है, या आप ज़िंदगी के अंदर कहीं परेशान हैं, तो ये बात याद रखना, जितने मर्जी हीरे पहन लो, जितने मर्जी ओपल पहन लो, जब पत्नी खुश तो आपको शुक्र को खुश करने की और ज़रूरत ही नहीं है। बात शनि की करते हैं। शनि आपके कितने सेवक हैं? क्या आप नौकरों के साथ बदतमीजी करते हैं? क्या आप ड्राइवरों को भूखा रखते हैं? क्या बात बात पर अपने घर में काम करने वाले और दुकान पर काम करने वाले लोगों के मुंह पर थप्पड़ मार देते हैं आप? तो आप जितना मर्जी शनि पर 100 किलो तेल चढ़ा दीजिए, 100 किलो तेल चढ़ा दीजिए, जिंदगी में आप कभी आगे बढ़ नहीं सकते। ये रिटर्न में मैं आपको दे रही हूँ। जिसका भी शनि अच्छा करना है उस व्यक्ति को, कोर्ट कचहरी के केसों से बचना है, बीमारी से बाहर निकलना है, वो अपने घर में काम करने वाले सेवकों को खुश रखे। ये जिंदगी के नवग्रह आपको लाइफ के अंदर आगे पीछे दाएं बाएं सब जगह लेके जाते हैं। राहु, घर के आसपास के जीव जंतुओं को आप तंग करते हैं, मारते हैं, छिपकली मार रहे हैं आप, बिल्ली को मार रहे हैं आप, कुत्ते को मार रहे हैं आप, गाय को मार रहे हैं आप, तो जिंदगी में जो मर्जी कर लीजिए, राहु आपका कभी ठीक नहीं हो सकता, दिमाग हमेशा भ्रमित ही रहेगा। केतु, केतु है क्या? ये 2023 का जो साल है ना, ये केतु का साल है। ये समझ लीजिएगा, अगर आप बिल्कुल सम्मान नहीं करते बड़ों का, अगर आप कुत्ते का अपमान करते हैं, उसे मारते हैं, पिंजरे में किसी पशु पक्षी को रखते हैं, चाहे वो तोता हो चाहे मैना हो, और उसके बाद आप सोचते हैं कि केतु आपको एक पॉजिटिव इंपैक्ट दे दे, तो ये कभी नहीं हो सकता। सिर्फ इस केतु के साल में कुत्ते की सेवा कर दीजिए, उसे खिला दीजिए, नहला दीजिए, प्यार कर दीजिए, आप देखिए ओए होए क्या रिजल्ट्स आएंगे। तो आपके संबंधियों का आपके जीवन में होना, आपके ग्रहों को ठीक करना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। ये उनके लिए था कार्यक्रम जो कहते हैं हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, हम अकेले ही बहुत हैं, क्या कर लेंगे वो आकर। ये तो आपको तब पता चलेगा जब आप शादी के रिश्ते की बात करने जाएंगे। और हमारी भारतीय सभ्यता संस्कृति में तो मरने के लिए भी चार लोगों का की ज़रूरत पड़ती है ना। हम अकेले आते ज़रूर हैं, पर इस दुनिया के मेले में ऐसे जुड़ते हैं कि हमें सबकी ज़रूरत है। हाथ जोड़ती हूँ आपके आगे, अपने संबंधों को सही करें। कोई नाराज़ है तो उसे मनाएं, आप किसी से नाराज़ हैं तो उसे खुद फ़ोन करके माफ़ कर दें। उम्मीद है आपको मेरे कार्यक्रम पसंद आ रहे होंगे। कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखिएगा। अपना और अपनों का रखिएगा बहुत सारा ध्यान। ईश्वर आपको सद्बुद्धि दे और आपके जीवन में बहुत सारी खुशियाँ दे। जय माता दी।